अजिते नहीं दो पुपशाना जाएंगे अच्छी तरह पाहएं आधा किलो मैंने कंडी है इसे मैंने अच्छी तरह पहले वास का लिए अब इसका ऑपर का सिल्का ता है इसी तरह सिलका अतार लेंगे दोनों कद्दों को मैंने छील लिया हैं आप कद्दू को ना कद्दू कश कार लेंगे कदू को मैंने कदू काश कार लिया आप देश सकते हैं एक कप आईल डालेंगे आप इसमें गीवी डाल सकते हैं आयल को तोड़ा सा अगरम कार लेंगे आइल को मैंने थोड़ा सा गरम कर लिया है, कदू काश किया हुआ कदू डालेंगे, मिक्स कार लेंगे, अब इसे चमच लाते हैं पांच मिन तक बून लेंगे, इसे मीडिया माच भाई बूनना, कुल आंच पे नहीं बूनना, नहीं तो कदू कचा रह जाएगा, कदू को थो है, अचितरा मिक्स कार लेंगे, अब इसे तीन मिन्ट के लिए दबारण बून लेंगे, साथ में, हमारी सूजी पक जाएगी, सूजी डालके, मैंने तीन मिन तक बून ली अकादू को, ISIS आदा किलो दूद डालेंगे, मिक्स कार लेंगे, आप इसे में सुखा दूद के आदी प्याली चीनी डालेंगे, मिक्स कार लेंगे, अच्छी तरह मिक्स कार के चीनी को बार में पांच मिन तक दबारा, पांच मिन तक दबारा पका लेंगे इसे गाड़ा करना है भी, गाड़ा होने तक पका लेंगे इसे, ऐसे से चमच लाते हो पकाना, हल्वा हमारा गाड कद्दू का हलवा अपने हमजे का बनता है यह बहुत ही तरीका सान है आपके बच्चे कद्दू कहाते तो यह लाजम हलवा बना के चाक कराएं इसको कद्दू का हलवा बहुत ही चेस्ट है ये सेहत के लिए बहुत अच्छा है, खाने में भी मज़ा है इसका, आप जरूर एक बार बना के देखें, मेरे तरीके से, ये कैसा जेशा है, कड्डू का हलवा हमारा त्यार हो जुका है, आप दे सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा बना है, आप इसे प्लेट में डालेंगे, ये सिहत के लिए भी बहुत अच्छा है आप जरूर इस तरीके से लाजबी बना के खाएं हमारी वीडियो